हाय, मेरा नाम है प्रेम पांडे और आप देख रहे हैं Educational Hix. I am well aware कि आपके पास बिल्कुल समय नहीं है और I promise कि आपका एक भी सेकंड वेस्ट नहीं होने दूंगा। Error correction and editing के लिए ये एक अल्टीमेट वीडियो है जो आपको एग्जाम में अपीयर होने से पहले देख लेना चाहिए। 26 फरवरी को एग्जाम है, इस वीडियो की 70% चीजें आपके एग्जाम में मिलेंगी और अगर ना बिलीव हो तो एग्जाम देने के बाद वापस मेरे चैनल पर आ जाना। error correction और एडिटिंग पर मैंने भर भर कर वीडियो बनाए और मिलियंस ऑफ व्यूज ऑलरेडी आ चुके हैं। उन सभी वीडियोस की लिंक एक प्लेलिस्ट बनाकर मैंने इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है, तो आप जाकर वहां से देख लेना। आज की वीडियो इंपॉर्टेंट क्यों होने वाली है? क्योंकि आज के इस वीडियो में मैं आपके error correction के एक एक डाउट को सॉल्व करूंगा। क्वेश्चन देखने से लेकर उसको सॉल्व कर कर सही आंसर लाने तक का क्या प्रोसेस है, वो क्या चीज है जिससे आप error correction को कर सकते हो। और अब तक का मेरा जितना एक्सपीरियंस है error correction को पढ़ाने का, वो सभी मैं आज के इस वीडियो में डिटेल में डिस्क्राइब करने वाला हूं बहुत ही कम समय में। तो बिल्कुल कमर की पेटी बांध लो और चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। बट बिफोर that ना यार, चैनल को सब्सक्राइब कर देना, वो इंपॉर्टेंट है। अच्छा, अब आते हैं अगेन इस वीडियो पर error correction और एडिटिंग। सबसे पहला क्वेश्चन है कि भैया कहां कहां से क्वेश्चंस आते हैं error correction में। चार टॉपिक जो CBSE ने ऑलरेडी बता रखे हैं। पहला tenses, subject verb agreement, determiners, modal auxiliaries. फिर से subject verb agreement, tenses, modal auxiliaries, determiners, ये चार ऐसे टॉपिक्स हैं जहां से error correction के क्वेश्चंस आते हैं। और एक बात और मैं बोल देता हूं, अगर आपने इन चारों टॉपिक्स को थॉरली डिटेल में पढ़ रखा है तो आप इस वीडियो को क्लोज कर सकते हो, क्योंकि इसके अलावा कुछ है नहीं error correction में। अब अगर नहीं पढ़ा है, बिल्कुल भी आइडिया नहीं है कि भाई error correction के क्वेश्चंस को कैसे करें, तो आइडिया मैं दूंगा कि how to solve error correction questions, कैसे क्वेश्चन को देखते ही आंसर तुम्हारे दिमाग में घूमने लगेगा, वो आज हम सीखेंगे। ठीक है। अच्छा, ये चार टॉपिक्स आपको दिख रहे हैं जो error correction में पूछे जाते हैं, modal auxiliaries, subject verb agreement, tenses and determiners. इन चारों में क्या-क्या चीज आपके जानने लायक है, क्या-क्या चीज ऐसी है जिनके एग्जाम में आने के चांसेस 100% है, वो जान लो। सबसे पहले हम टेंसेस की बात करते हैं। टेंस से क्या आ सकता है भाई? error correction में 70% questions wrong form of verb इस्तेमाल करके बनाया जाता है। आप error correction के क्वेश्चंस जितने भी देखोगे, चाहे इस साल के सैंपल पेपर में, पिछले साल के बोर्ड पेपर में, पिछले साल के सैंपल पेपर में, इन सभी में कम से कम 70% क्वेश्चंस वर्ब के सही फॉर्म भरने को लेकर है। और वर्ब का सही फॉर्म आप तभी भर पाओगे जब आपको ये पता होगा किस टेंस में कौन सा वर्ब यूज होता है। अब मैं आपको बताने जा रहा हूं, हो सके तो नोट डाउन भी करते चलना, आपके लिए फायदेमंद होगा, है ना। सबसे पहले टेंसेस में चार ऐसे हेल्पिंग वर्ब्स हैं, कौन कौन से? डू और डज, डिड, विल और शैल। चार, डू, डज, डिड, विल और शैल। ठीक है, अब ये चार ऐसे हैं जिनके बाद हमेशा वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आती है, कोई और फॉर्म ऑफ वर्ब इनके साथ यूज नहीं होगी। कौन कौन से हैं? Do, does, did, will, shall. समझ में आया? अच्छा, अब आगे चलते हैं। Is, am, are, was, were, will be, shall be, आठ। कौन कौन से? Is, am, are, was, were, will be, shall be, सात। टोटल ये सात ऐसे हेल्पिंग वर्ब है जिनके बाद हमेशा आईएनजी फॉर्म का इस्तेमाल होता है, क्योंकि ये हमेशा कॉन्टिन्यूअस टेंस में होते हैं। कौन कौन से? Is, am, are, was, were, will be, shall be. बहुत ही सिंपल था। ये ऐसे सात हेल्पिंग वर्ब्स हैं जिनके बाद हम आईएनजी फॉर्म का इस्तेमाल करते हैं। हमेशा नहीं, कभी-कभी हम वर्ब की थर्ड फॉर्म का भी यूज करते हैं is, am, are, was, were के बाद, और ये तब होता है जब ये पूरा सेंटेंस हमारा पैसिव वॉइस में होता है। ठीक है, तो बहुत सिंपल था कि is, am, are, was, were और will be, shall be के बाद हम आईएनजी यूज करते हैं जब एक्टिव वॉइस में है, और अगर पैसिव वॉइस में है तो is, am, are, was, were, will be, shall be के बाद हम वर्ब की थर्ड फॉर्म का इस्तेमाल करते हैं। बिल्कुल क्लियर सा फंडा है, है ना। अच्छा, अगला हैज, हैव और हैड, ये तीन ऐसे हेल्पिंग वर्ब्स हैं, तुमको जिस भी सेंटेंस में दिखे ना चेक कर लेना, इनके बाद हमेशा वर्ब की थर्ड फॉर्म आती है। कोई और फॉर्म ऑफ वर्ब है तो उसको काटो और वर्ब की थर्ड फॉर्म सप्लाई करो। ये गलती बहुत बार पूछा गया है, इवन इस साल के सैंपल पेपर में भी एक क्वेश्चन है गैप फिलिंग का, जिसमें हैज और हैव के बाद गैप दिया है और चार फॉर्म ऑफ वर्ब दिए हैं, आपको फिल करना है। तो हैज, हैव और हैड के बाद आपको याद होना चाहिए कौन से फॉर्म ऑफ वर्ब यूज होता है, वर्ब की थर्ड फॉर्म। और अगर हैज, हैव, हैड के साथ बीन ऑलरेडी लगा हुआ है तो अब हम आईएनजी फॉर्म का इस्तेमाल करेंगे, अब हम थर्ड फॉर्म का इस्तेमाल नहीं करेंगे। हैज, हैव, हैड के साथ B double E N, been पहले से लगा है तो हम आईएनजी फॉर्म का इस्तेमाल करेंगे। तो ये बारहों टेंसेस में किस हेल्पिंग वर्ब के सामने किस मेन वर्ब का इस्तेमाल होना चाहिए, ये मैंने आपको बता दिया, बस इतना इंपॉर्टेंट है। मॉडल ऑक्सिलरीज पर आते हैं जो हमारा दूसरा टॉपिक है, है ना। यहां से भी error correction के क्वेश्चंस आ सकते हैं। और कौन सी चीज है जिसको मैं याद कर लूं जिससे error correction के क्वेश्चंस करने में मुझे बड़ा आसान हो जाए, बहुत इजी हो जाए। तो सबसे पहले एक एक करके सभी मॉडल ऑक्सिलरीज का यूज मैं आपको बताऊंगा। सबसे पहला कैन आता है हमारा। कैन सकता है के सेंस में यूज होता है जब हम अपनी पावर दिखा रहे हो, अपना एबिलिटी दिखा रहे हो। जैसे भाई साहब मैं इंग्लिश बहुत अच्छी बोल लेता हूं, तो मैं कहूंगा कि I can speak English so well. आप लोगों में से कई लोग दो-दो किलोमीटर दौड़ जाते होंगे, थकते नहीं होगे, तो ये आपकी एबिलिटी है, पावर है कि you can run 2 kilometres in a day, है ना। तो कभी भी पावर और एबिलिटी को दिखाने के लिए हम कैन का इस्तेमाल करते हैं।
कुड जो कैन का पास्ट है, तो बिल्कुल ये कुड जैसे कैन का पास्ट है ना, बिल्कुल ऐसे ही कुड का इस्तेमाल हम पास्ट की एबिलिटी के लिए यूज करते हैं। यानी कोई ऐसी एबिलिटी, क्षमता जो आपके पास पहले हो लेकिन अब नहीं है। जैसे बचपन में मैं घंटों तक धूप में खेल सकता था, मुझे कोई दिक्कत नहीं होती थी, बट अब ऐसा नहीं कर पाता। ये मेरी ये पास्ट की एबिलिटी थी, तो इस सेंटेंस के लिए हम कुड का इस्तेमाल करेंगे। हम कहेंगे कि I could play in the sun for hours, मैं घंटों तक सूरज में खेल सकता था, यानी धूप में खेल सकता था। तो यहां पर हमने कुड का यूज किया, मतलब ये मैं कर सकता था, अभी नहीं कर पाता हूं। तो कुड हम हमेशा कैन के पास्ट फॉर्म के लिए यूज करते हैं, और कुड का इस्तेमाल एक जगह और होता है। पूछो कहां भैया? जब हम किसी से पोलाइट रिक्वेस्ट करते हैं, बहुत ही विनम्र निवेदन करना हो, could you please lend me your notebook, ऐसे सिचुएशंस में हम कुड का इस्तेमाल करते हैं। कैन कुड हो गया। मे और माइट की तरफ चलते हैं। मे पॉसिबिलिटी दिखाने के लिए यूज होता है जब किसी चीज की होने की संभावना 50-50% हो। अब आपको कैसे पता चलेगा कि भाई पॉसिबिलिटी कितनी परसेंट है किसी सेंटेंस में? तो यार पूरे सेंटेंस में किसी ना किसी वर्ड में ऐसा हिंट जरूर हमें पता चल जाएगा जिससे हमें ये पता चलेगा कि यहां पर मे यूज करना है कि कैन यूज करना है। देखो कैन भी पॉसिबिलिटी के लिए यूज होता है, बट जहां पर किसी काम के होने की पॉसिबिलिटी बहुत ज्यादा हो। मे का यूज पॉसिबिलिटी के लिए ही यूज होता है, लेकिन जहां पर उस काम के होने की संभावना 50-50% हो, ठीक है। मे का यूज एक और है, फॉर्मल रिक्वेस्ट अगर हमें किसी से करना हुआ, जैसे आप अपने टीचर से पूछते हो may I go to washroom ma'am, may I go to washroom sir, ये एक फॉर्मल रिक्वेस्ट हुआ। यानी अपने बड़ों से या अपने सेम एज वालों से तो नहीं कह सकते, अपने से बड़े, चाहे वो एज में बड़े हो चाहे वो पोस्ट में बड़े हो, उनके लिए हम क्या यूज करते हैं, may. May I use your phone, may I take this notebook, ठीक है। तो मे का दो यूज, एक पॉसिबिलिटी दिखाने के लिए और एक फॉर्मल रिक्वेस्ट करने के लिए। अब हम आते हैं माइट की तरफ। यार भाई साहब माइट मतलब होता है शायद, शायद ये काम हो जाए, शायद ये काम ना हो, तो शायद सेंस के लिए हम माइट का यूज करते हैं। फॉर एग्जाम्पल मान लो धूप खिली हुई है, बारिश होने की संभावना न के बराबर है। अब इसी में आप ये ऐसा कह सकते हो कि इट माइट रेन टुडे, आज शायद ही बारिश हो। क्यों? क्योंकि आप देख रहे हो धूप खिली है, बारिश होने की संभावना बहुत कम है। ऐसे सिचुएशंस में हम माइट का यूज करते हैं। अच्छा, आप सैल और शुड की तरफ आते हैं। सैल हमेशा इंटेंशन दिखाने के लिए यूज होता है, जैसे we shall overcome someday, we shall overcome, we shall overcome, हम एक दिन जरूर उबरेंगे। जब किसी चीज का इंटेंशन दिखाना हो, यानी इरादा क्या है आपका, तो हम सैल का इस्तेमाल करते हैं। शुड सजेशन के लिए यूज होता है, और बचा ऑट टू।
O U G S T ought to, ought to duty दिखाने के लिए यूज होता है। अगर हमारा कोई कर्तव्य है, कोई ड्यूटी है, तो हम ऑट टू का इस्तेमाल करते हैं। और एक आखिरी बचता है वुड। भाई वुड का इस्तेमाल हम इमेजिनेटिव केस में करते हैं, यानी हिंदी के ऐसे सेंटेंसेस जो होता, होती या होते से एंड होते हैं, उन सभी सेंटेंसेस में हम वुड लगाते हैं। जैसे काश मैं प्राइम मिनिस्टर होता, या अगर मैं प्राइम मिनिस्टर होता तो मैं, अ, रूल चेंज कर देता। तो अगर मैं प्राइम मिनिस्टर होता, ये एक कंडीशनल सेंटेंस है, ये एक इमेजिनेटिव कंडीशन है, यहां पर हम वुड का इस्तेमाल करेंगे। तो इस तरीके से मॉडल ऑक्सिलरीज के सभी मॉडल ऑक्सिलरीज का आपको यूज पता होना चाहिए। अब आते हैं डिटर्मिनर्स में, और तुम्हें पता है सबसे इंपॉर्टेंट क्या है डिटर्मिनर्स में पढ़ना? द। द का यूज जिसने पढ़ लिया ना, डिटर्मिनर्स 50% आपने कंप्लीट कर लिया। द के क्या-क्या यूज हैं? सबसे पहला, जितने भी एडजेक्टिव के सुपरलेटिव डिग्रीज होते हैं, जैसे लॉन्ग का लॉन्गेस्ट होता है, हाई का हाईएस्ट होता है, थर्ड वाली डिग्री को हम सुपरलेटिव डिग्री कहते हैं, अ, टॉल का टॉलेस्ट होता है, लेस का लीस्ट होता है, गुड का बेस्ट होता है, वर्स का वर्स्ट होता है, सॉरी बैड का वर्स्ट होता है। तो जो सुपरलेटिव डिग्री होती है, इनके पहले हम हमेशा द का इस्तेमाल करते हैं। error correction का जो सेंटेंस है वो आपके एग्जाम में अगर आया और उस सेंटेंस में कोई एडजेक्टिव यूज हुआ है जो कि थर्ड डिग्री में है, यानी सुपरलेटिव डिग्री में है, उसके पहले आप द लगाओगे बिना कुछ सोचे, समझ गए? पहला यूज द का। दूसरा, द सभी वाटर बॉडीज के नाम के पहले यूज करते हैं, समुद्र का नाम हो या नदी का नाम हो या ओशियन का नाम हो, महासागर या कैनॉल का नाम हो या डैम का नाम हो, इन सभी के पहले हम द का इस्तेमाल करते हैं। जैसे the Pacific Ocean, the Ganga, the Brahmaputra, the Indira Gandhi canal, यानी लेक, जो हमारे लेक्स होते हैं जिनको हम क्या बोलते हैं, तालाब वगैरह, इनके नाम के पहले भी हम द का इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। अच्छा, द का इस्तेमाल और कहाँ होता है? जितनी भी फेमस बिल्डिंग्स हैं, जैसे राष्ट्रपति भवन हो गया, कुतुब मीनार हो गया और ताजमहल हो गया, ये सब फेमस बिल्डिंग्स हैं। बुर्ज खलीफा फेमस बिल्डिंग है, आईफिल टावर फेमस बिल्डिंग है। तो फेमस बिल्डिंग्स, मॉन्यूमेंट्स और टावर्स के नाम के पहले भी हम द लगाते हैं, ठीक है। द और कहां लगता है भाई साहब? ऐसे देश जिनके नाम में या तो किंगडम आता हो, जैसे यूनाइटेड किंगडम ऑफ इंग्लैंड, जिनके नाम में स्टेट्स आता हो जैसे यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका, जिनके नाम में इमायरेट्स आता हो जैसे यूनाइटेड अरब इमायरेट्स। भाई ऐसे नाम वाले देशों के पहले भी हम द का इस्तेमाल करते हैं। तो द के जो बहुत ही ज्यादा कॉमन यूजेस थे वो मैंने आपको बता दिए। और क्या जानने लायक है डिटर्मिनर्स में? डिटर्मिनर्स में आपको लेस का यूज पता होना चाहिए, लिटिल का यूज पता होना चाहिए, मोर और मोस्ट का यूज, मेनी का यूज, सेवरल और फ्यू का यूज। ये कुछ ऐसे मॉडल ऑक्सिलरीज हैं जिनके यूजेस पूछता ही पूछता है, आप इसको अवॉइड नहीं कर सकते हो भाई।
तो और अब आते हैं हम, हमने डिटर्मिनेंट्स भी देख लिया, अब हम आते हैं अपने सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट की तरफ, ठीक है। यार सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट एक ऐसा टॉपिक है ना जिसमें कैसे गलती का पता लगाओगे। सेंटेंस जो भी तुम्हारे सामने जिसमें एरर हमें ढूंढना है, आपको उसमें यह देखना है कि भैया इस सेंटेंस में जो सब्जेक्ट है वो वर्ब के साथ मैच कर रहा है कि नहीं कर रहा है। ये गलती भी आप देख सकते हो। देखो यार, मैंने अलग-अलग मिस्टेक्स बता रहा हूं कि आपको ये रूल्स अगर दिमाग में है तो आप सेंटेंस पढ़ के गलती आपको पता चल जाएगी कि हाँ यहाँ गलती हो सकती है, यहाँ गलती है एक्चुअली, ठीक है। तो जैसे अभी मैं आपको बता रहा हूँ सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट के बारे में। अब सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट में आपको क्या चेक करना होता है, जो सेंटेंस है ना, अब सेंटेंस जब भी आपके सामने आए तो पहले यही चेक कर लो, पहले ये चेक करो कि जो सब्जेक्ट है सेंटेंस का वो उस सेंटेंस के वर्ब के साथ एग्री कर रहा है कि नहीं, मैच कर रहा है कि नहीं। कब मैच करेगा, देखो सब्जेक्ट अगर सिंगुलर है तो वर्ब भी सिंगुलर होनी चाहिए, सब्जेक्ट प्लूरल है तो वर्ब भी प्लूरल होनी चाहिए। अब सब्जेक्ट हमारा सिंगुलर प्लूरल होता है तो हम समझ सकते हैं, लेकिन वर्ब सिंगुलर प्लूरल होता है तो कैसे जानेंगे कि भैया कौन सा वर्ब सिंगुलर है कौन सा प्लूरल है। तो एक तरीका बताता हूं, अगर किसी भी वर्ब के आगे एस लगा है या ईएस लगा है वो सिंगुलर फॉर्म में है, अगर किसी वर्ब के सामने एस और ईएस नहीं लगा है तो वो प्लूरल फॉर्म में है। तो ये चार टॉपिक्स और इन चारों टॉपिक्स में से क्या-क्या इंपॉर्टेंट है वो मैंने आपके लिए बता दिया। अब ऐसी कोई चीज नहीं है इन चार टॉपिक्स में से जो आपको बाहर से आ जाए और आप error correction के क्वेश्चन ना कर पाओ। हाँ, कुछ अब हम मोस्ट कॉमन टॉपिक्स के बारे में बात करेंगे, चाहे इस बार का सैंपल पेपर उठा लो, आप 26 तारीख को बोर्ड पेपर दे के आओगे तब देख लेना, पिछले साल का बोर्ड पेपर, उसके पिछले साल का बोर्ड पेपर, किसी भी साल का error correction का बोर्ड पेपर उठा लो, ये गलतियां सीबीएसई पूछता ही पूछता है। कौन कौन से? नंबर वन, टू के बाद हमेशा वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आनी चाहिए मेरे दोस्त। यानी अगर किसी सेंटेंस में टी ओ टू का इस्तेमाल हुआ है, उसके बाद अगर कोई वर्ब आ रही है तो चेक कर लेना वो हमेशा वर्ब की फर्स्ट फॉर्म होनी चाहिए। आमतौर पर वर्ब की थर्ड फॉर्म दे देता है, वर्ब के बाद टू के बाद आईएनजी दे देता है, तो आपको आईएनजी वाला फॉर्म काट देना है, थर्ड फॉर्म दिया है थर्ड फॉर्म काट देना है। क्या लिखना है? वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, ठीक है। अच्छा, जैसे मान लो टी ओ टू के बाद हमारा दे दिया है jumped, J U M P D, तो आप देख रहे हो थर्ड फॉर्म है, आपको इसको सही करना है तो आप करोगे टू के बाद jump, T O J U M P, first form लगाना है, ठीक है। अच्छा, दूसरा यूज क्या है भाई साहब? सुपरलेटिव डिग्रीज जो एडजेक्टिव की होती हैं, ये बहुत बार पूछा जाता है, इसलिए मैं इसको रिपीट कर रहा हूं। एडजेक्टिव्स की सुपरलेटिव डिग्री के पहले हम हमेशा द का इस्तेमाल करते हैं। Is it clear? समझ गए? कोई दिक्कत तो नहीं होगी यहां पर। अब हम आते हैं और भी कुछ यूजेस की तरफ, जैसे कि एक और बहुत ही कॉमन गलती जो सीबीएसई हमेशा कर देती है, ये गैप फिलिंग में भी आता है, error correction में भी आता है। होता क्या है कि भाई साहब आपको ना कोई सेंटेंस जिसमें आपको एरर ढूंढना है या जिसमें आपको गैप फिलिंग करनी है, अगर उस सेंटेंस में ऑलरेडी एक वर्ब का फॉर्म आ चुका है, चाहे वो कोई भी वर्ब का फॉर्म हो, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म हो सकता है, सेकंड फॉर्म हो सकता है, थर्ड फॉर्म हो सकता है, अब इसके बाद जो भी वर्ब आएगी वो हमेशा आईएनजी फॉर्म में होगी, इस बात का ध्यान रखना। क्योंकि इस बार सैंपल पेपर में एक गलती आई थी, एक error correction का क्वेश्चन था जिसमें सेंटेंस में दो वर्ब यूज हुए हैं, पहला वर्ब की थर्ड फॉर्म में है, दूसरा वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में है, गलत है। पहला किसी भी फॉर्म में हो, दूसरा हमेशा आईएनजी फॉर्म में होना चाहिए। Are you getting my point? Are you getting my point? ये हमेशा याद रखना है आपको, ठीक है। अच्छा, अब और कहां गलती आ सकती है? एक बड़ा कॉमन गलती होती है that, which, who और वुम के यूज में। इन चारों का यूज कहां करेंगे हम? भाई देखो, दैट का इस्तेमाल नॉन लिविंग थिंग्स के लिए, विच का इस्तेमाल नॉन लिविंग लिविंग दोनों के लिए, और हु का इस्तेमाल हमेशा लिविंग थिंग्स के लिए यूज होता है। तो ये error correction की कुछ ऐसे Tricks थे, कुछ ऐसे रूल्स थे जो मैंने आपको बताया, इसलिए बताया ना क्योंकि अगर आपने इस वीडियो को भी देख लिया ना तो error correction के क्वेश्चन तुमसे छूटेगा नहीं, ये मेरा प्रॉमिस है। आप ट्राई करके भी देख लेना 26 फरवरी को, अगर इस वीडियो को देख के जा रहे हो आपको सभी कॉन्सेप्ट्स वहां पर मैच होते हुए दिखेंगे। तो वीडियो कैसी लगी भाई साहब एक बार मुझे कमेंट सेक्शन में बता देना। मिलते हैं एक और धमाकेदार वीडियो में, तब तक ख्याल रखो अपना, अपनों का। लव you all, जय हिंद।